namaste. आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि इस Mahashivratri भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। भगवान शिव हमारी सभी इच्छाएं पूर्ण करते हैं। जिन लोगों के लाइफ में भी बहुत प्रॉब्लम चल रहे हैं वो अगर इस दिन इस Mahashivratri पर विधिपूर्वक अगर व्रत करते हैं, ओके, Mahashivratri पर अभिषेक करते हैं तो उन्हें बहुत विशेष लाभ मिलता है। इस दिन भगवान शिव की प्रिय चीज़ों का अर्पण और उन्हें भोग लगाना बहुत ही शुभदायक होता है। तो आज हम यही देखने वाले हैं कि भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। यहाँ पर मैंने दो पाइल रखे हैं, ये है पाइल नंबर वन और ये है पाइल नंबर टू। आप इसमें से एक पाइल सेलेक्ट कीजिएगा और अपनी रीडिंग पर जाकर अपनी रीडिंग देखिएगा। ओके, हम स्टार्ट करते हैं pile number one. Pile number one, भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं इस Mahashivratri. ओके, भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? यहाँ पर है सबसे पहला कार्ड राइपनेस, नंबर नाइन है यहाँ पर, ठीक है। नंबर नाइन आपके लिए कुछ खास हो सकता है, आपकी बर्थ डेट हो सकती है, लाइफ पाथ, डेस्टिनी नंबर कुछ भी हो सकता है, या आपके लिए लकी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर है चेंज। ओके, शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं इस Mahashivratri? भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? कॉम्प्रोमाइज नंबर सिक्स, भगवान शिव इस Mahashivratri आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? ओके, let go reverse, ठीक है। भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं इस Mahashivratri? स्लोइंग डाउन, भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? Exertion number nine, double nine number यहाँ पर आया है, हो सकता है आप डबल नाइन देख रहे हो आजकल, ठीक है, या नंबर नाइन वाले लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। यहाँ पर है अबंडेंस, देखो भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। देखो यहाँ पर है करेज और क्रिएटिविटी, भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं?
ओके, भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? यहाँ पर है शेयरिंग। भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? टर्निंग इन। देखो तो हम पहले cards को लगा देते हैं। देखो यहाँ पर जो भी लोग हैं, मुझे ऐसा लगता है कि आप भगवान के बहुत ही ज़्यादा, भगवान शिव को बहुत ज़्यादा मानते हो आप। देखो यहाँ पर भी है morality, bottom of the card है मोरालिटी। भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते हैं कि आप देखो, आप कहीं ना कहीं अपनी हिम्मत हार रहे हो आजकल, आपके अंदर करेज की कमी है। देखो गुस्सा आ रहा है आपको अपने आप के ऊपर या कंडीशन पर, जो भी आपके हालत है उस हालत पर आपको बहुत गुस्सा आ रहा है कि मेरे ज़िंदगी में ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। कहीं ना कहीं आप भगवान से प्रे कर रहे हो, भगवान शिव को आप बहुत मानते हो। यहाँ पर है करेज, क्रिएटिविटी, राइपनेस, चेंज, ठीक है, चेंज तो बहुत आने वाला है आपके लाइफ में। यहाँ पर है शेयरिंग, ओके, शेयरिंग, कॉम्प्रोमाइज़, बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया आपने, ओके। यहाँ पर है अबंडेंस। देखो सारी खुशियाँ आने वाली है, मैं आपको एक एक कार्ड बताऊंगी अब आपको, ठीक है। यहाँ पर है स्लोइंग डाउन और यहाँ पर है मोरालिटी, ठीक है, एडवेंचर, कुछ सरप्राइज आपको मिलने वाला है। बहुत जल्द आपके लाइफ में कोई ऐसी खुशी मिलने वाली है कि आप उस खुशी पर, वो जो भी सिचुएशन होगी उस हालात पर आप विश्वास नहीं करोगे कि हालत ख़राब थी मेरी, एग्जॉर्शन है यहाँ पर, और ये कैसे हो गया, ये जादू कैसे हो गया। भगवान शिव जी की ब्लेसिंग है आपके ऊपर। भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते कि आपने अभी तक बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ किया है अपनी लाइफ में। देखो एग्जॉर्शन यहाँ पर टर्निंग इन है, टर्निंग इन है यहाँ पर। भगवान शिव जी आपको संदेश देना चाहते कि जो भी परेशानी है, जो भी दिक्कत है, हर किसी के ज़िंदगी में हर किसी के अलग अलग प्रॉब्लम है, हर कोई परेशान है अपने ज़िंदगी में। इस अगर इस परेशानी से निकलना है तो आपको भगवान शिव की आराधना करनी होगी, आपको मेडिटेशन करना होगा, ध्यान करना होगा, ठीक है। बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, अब जो भी हालत है इससे let go करने का वक्त आया है। यहाँ पर एट नंबर भी आपके लिए कुछ खास हो सकता है, एट नंबर भी यहाँ पर है, ठीक है। तो देखो बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया ज़िंदगी ने, बहुत दर्द दिया आपको, एग्जॉर्शन, बहुत परेशानी है, हिम्मत हार, कहीं ना कहीं आप हिम्मत हार रहे हो, आपसे चला नहीं जा रहा आप ज़िंदगी में आगे। आप चाहते हो अबंडेंस आए आपके लाइफ में, आप चाहते हो मेरी लाइफ बदल जाए, चेंज हो जाए, ठीक है, और ये चेंज आपके लाइफ में आने वाला है। भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते कि जो दर्द सहना था सह लिया, जो परेशानी झेलनी थी झेल ली, अब आपके लाइफ में अबंडेंस आने वाला है। देखो भगवान शिव जी आपको इस कदर सब कुछ देने वाले हैं कि आप हैरान रह जाओगे। जब भगवान देते हैं तो फिर छप्पर फाड़ के देते हैं और ऐसा ही कुछ आपके लाइफ में होने वाला है। भगवान शिव जी आपको संदेश देना चाहते हैं कि आपको जो हालत है उससे लेट गो करना है। धीरे धीरे ही सही, लेकिन बहुत चेंज आपके लाइफ में आने वाला है। आपको क्रिएटिव फील्ड में कुछ कर सकते हो। मे बी आप बहुत ही कलात्मक इंसान हो, आप में बहुत क्रिएटिविटी है, हो सकता है आप क्रिएटिव फील्ड में हो, ठीक है, आप एक कलात्मक इंसान हो। तो भगवान शिव आपसे कहना चाहते कि बहुत हो गया इस परेशानी में रहना, लेट गो कर दो, ये जो कुछ भी हालत है लेट गो कर दो। चेंज आपके लाइफ में आने वाला है। राइपनेस, डिवाइन टाइम, जो भगवान भगवान ने सब कुछ आपके लिए सोच के रखा है और वो उस वक्त पर होने वाला है। भगवान सब कुछ आपको देने वाले हैं। क्यों आप परेशान होते हो इतना इतना ज़्यादा परेशान हो रहे हो, आपको रातों की नींद उड़ चुकी है, इतना ज़्यादा आपको किसी बात का गुस्सा आ रहा है, या तो हालत पर गुस्सा आ रहा है या किसी और के ऊपर गुस्सा आ रहा है। कोई ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत ज़्यादा मन को बोलते हैं ना उसको बार बार उसी चीज़ के बारे में सोचना, वो चीज़ आपको दुख दे रही है। वो कोई रिश्ता हो सकता है, वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकते हैं, कोई आपको ऐसी बात है जो आपको रात को सोने नहीं दे रही है, परेशान हो रही है, परेशानी हो रही है और भगवान से आप कह रहे हो कि बस इसमें से मुझे अब निकाल दो तो बस सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो यही अब सब कुछ होने वाला है। अबंडेंस जो चाहते हो वो आपके लाइफ में आने वाला है। आपको इतना ज़्यादा परेशान हो गए हो, आपको अपना दर्द किसी के साथ शेयर करने की ज़रूरत है। यहाँ पर शेयरिंग आया है। प्यार बांटने से बढ़ता है और दुख बांटने से कम होता है। तो अभी आपको यही हो रहा है, तो अभी आपके लाइफ में ये हो रहा है कि आपके दिल में, सीने में दुख तो बहुत है, लेकिन आप ना किसी को जिक्र तक नहीं कर रहे हो और मन ही मन घुटते जा रहे हो, ना किसी को बोल पा रहे हो, ना उससे लेट गो कर पा रहे हो। ओके, तो आपको इस दर्द से, ये जो भी पेन है आपके लाइफ में, उससे लेट गो करने का वक्त अब आ गया है। भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते हैं कि जिस वक्त का आप इंतज़ार कर रहे थे, मे बी आपने किसी काम के लिए बहुत एफर्ट किए थे, बहुत कोशिश की थी, लेकिन वो काम आपका नहीं बन रहा था, तो बहुत जल्द वो काम आपका बनने वाला है। ठीक है, राइपनेस, एक सही वक्त का आप इंतज़ार कर रहे थे और वो वक्त अब आने वाला है। जो भी प्यार, जो खुशियाँ, जो अबंडेंस आपके लाइफ में मिसिंग है, वो सब कुछ आपके लाइफ में अब आने वाला है। जिन्होंने भी पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया, आप भगवान शिव के कट्टर भक्त मुझे लग रहे हो, क्योंकि आप डिवाइन से कनेक्शन क्रिएट कर रहे हो। ठीक है, क्रिएटिविटी यहाँ पर है, राइपनेस है और चेंज। इतना ज़्यादा आपका विश्वास है भगवान के ऊपर, इतना ज़्यादा आपने सब कुछ झेला है, जो दुख, जो पेन रहता है वो सब कुछ आपने देखा है और अब भगवान से भगवान के शरण में अगर आप आए हो, सरेंडर कर दिया है आपने शिव जी को, तो अब आपके लाइफ में चेंज होकर रहेगा, आपका किस्मत का पहिया घूम कर रहेगा, आपका वक्त बदल कर ही रहेगा। तो ये यहाँ पर सब कुछ आया है। लगता है कि कोई ऐसी बात है जो बहुत दिनों से आप भगवान से प्रे कर रहे थे, न जाने कितने मंदिरों में आपने मन्नत मांगी कि ये मेरा काम हो जाए, ये मेरी विश कंप्लीट हो जाए, ओके। और ऐसा कुछ दर्द आपके सीने में है कि ना आप किसी के साथ शेयर कर पाते हो और ना ही उस दुख से आप लेट गो कर पाते हो। तो ये सब कुछ अब आते हुए दिनों में होने वाला है। भगवान शिव आपके ऊपर ये कृपा करने वाले हैं, ठीक है। अगर आप गुस्सा करते हो तो गुस्से से थोड़ा बचना होगा आपको, ठीक है। देखो भगवान शिव आपसे कहना चाहते कि जो भी परेशानी थी आपने अब तक, आपने जो परेशानियां झेली, जो दुख देखा, आप उसमें से हील नहीं कर पा रहे थे। अब भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते कि तुम सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो और तुम हील करो अपने आप को, उस दर्द से बाहर निकलो। अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप भगवान शिव जी को अगर सरेंडर नहीं कर रहे हो तो जल्द से जल्द आप भगवान शिव को सरेंडर कर दो कि अब आप ही सब कुछ देख लो। भगवान यही तो कहना चाहते हैं आपसे कि मैं सब कुछ देखने वाला हूँ। द थिंकिंग मैन, आप बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हो। देखो यहाँ पर भी एक्सॉर्शन आया है, आप रात भर सो नहीं पाते हो, लेट नाइट तक जागते रहते हो। तो देखो अगर आप लेट नाइट तक जागते रहते हो, बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हो, तो भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते हैं कि अब आपके सारे दुख ये दूर होने वाले हैं। क्यों इतना ज़्यादा सोचना है और क्यों नेगेटिव ही सोचना है, पॉजिटिव सोचो, सब कुछ ठीक होने वाला है, ठीक है। और भगवान शिव आपसे क्या कहना चाहते हैं? एंजल ऑफ लव। देखो भगवान शिव का प्यार आपके साथ हमेशा रहने वाला है, हमेशा। देखो यहाँ पर ऐसे लोग हैं जिनके लाइफ में हो सकता है कि कुछ बहुत बड़ा लॉस हुआ हो, किसी के लिए इमोशनली लॉस हुआ हो, किसी के लिए फाइनेंशियल लॉस हुआ हो, किसी की हेल्थ ख़राब थी, द बर्निंग फायर यहाँ पर है, कुछ बहुत ज़्यादा बहुत डाउन ऐसा सडनली आपके लाइफ में कुछ हो गया कि उसके बाद आपके ज़िंदगी में कुछ तहलका सा मच गया, कुछ अलग ही सब कुछ घटित होने लगा कि आपने जो कुछ ऐसा सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी कुछ मेरे ज़िंदगी में हो सकता है, इतना भी बुरा वक्त मेरे ज़िंदगी में आ सकता है, ऐसा कभी आपने सोचा भी नहीं होगा। और ऐसा कुछ वक्त आपने पिछले दिनों में देखा है, ठीक है। और अब आपके लाइफ में चेंज आने वाला है, अब वक्त बदलने वाला है। भगवान शिव जी का प्यार हमेशा आपके साथ है, हमेशा उनका आशीर्वाद आपके साथ है। Look at the bigger picture. देखो भगवान शिव आपसे कहते हैं कि जो हो गया होना था, जान दो, सोचो मत उसके बारे में। अब अब आप बड़ा सोचो और बड़ा देखो, क्योंकि आने वाला वक्त सब कुछ चेंज करने वाला है। आने वाला वक्त बहुत ही खूबसूरत आने वाला है, ओके। और भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं?
डेफिनेटली भगवान शिव आपसे कहना चाहते कि आपके मन में जो भी सवाल है, जो कोई भी सवाल, the answers you need are coming. जो भी आपके मन में आज तक सवाल थे उनके जवाब अब आपको भगवान शिव देने वाले हैं। बहुत जल्द उन सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो चिंता करने की ज़रूरत है ही नहीं। यहाँ पर है कम्युनिकेशन इसकी, देखो यहाँ पर भी शेयरिंग आया है। आप किसी के साथ दिल की बात बोल नहीं पाते हो तो अपना कम्युनिकेशन स्किल सुधारना होगा, ओके। तो ये भी यहाँ पर आपके लिए मैसेज है। हो सकता है कि आप जो दिल में है वो दिल में ही रखते हो, गम दबा कर रखते हो, गम छुपाते हो, किसी के साथ शेयर नहीं करते हो कोई बात, ऐसा भी हो सकता है। Your dreams need a practical plan. देखो भगवान शिव जी क्या कहते हैं, सपने तो देख रहे हो लेकिन उन सपनों को पूरा करने के लिए प्रैक्टिकल प्लान कौन बनाएगा? आप ही तो बनाओगे ना। तो देखो सिर्फ सपने देखने नहीं हैं, तो आपको उन ड्रीम्स को पूरा करने के लिए प्रैक्टिकल प्लान बनाने की अब ज़रूरत है। एक्शन लो, सब कुछ ठीक होने वाला है आपके लाइफ में। भगवान शिव जी का आशीर्वाद है आपके ऊपर, ओके। तो यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। Pile नंबर टू, इस Mahashivratri भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, ओके। सबसे पहले तो आपको बैलेंस करना होगा। हो सकता है आप अपने लाइफ में बैलेंस नहीं कर पा रहे हो प्रोफेशनली, स्पिरिचुअली, या हो सकते हो आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हो या बहुत रूड हो रहे हो। कभी-कभी आप में बहुत चिड़चिड़ाहट ऐसा कुछ आपको फील होता है, ठीक है। कभी-कभी आप में बहुत ही चिड़चिड़ापन आ जाता है। सबसे पहले तो आप खुद को बैलेंस करो, ठीक है। ये सबसे पहले संदेश है आपके लिए, <laughs> ओके, ठीक है। अब हम देखते हैं कि भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखना मत भूलना, ठीक है। भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? भगवान शिव जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, ठीक है। दो कार्ड हमें मिल गए हैं, यहाँ पर है इनर वॉइस और हीलिंग। भगवान शिव आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? दूसरों की बातों में आ रहे थे क्या आजकल? देखो यहाँ पर मास्टर है, दी वर्ल्ड, देखो शेयरिंग है, कॉम्प्लेशन है, ठीक है। कुछ अधूरापन है आपके ज़िंदगी में, कुछ ऐसी बात है कि आपको ऐसा लगता है कि मैं इनकम्प्लीट हूँ, अगर ये नहीं है मेरी ज़िंदगी में तो कंप्लीट कंप्लीशन नहीं है, ठीक है। कुछ ऐसा अधूरापन आपके ज़िंदगी में मुझे दिख रहा है, ठीक है।
और हीलिंग करने की ज़रूरत है, शेयरिंग करने की ज़रूरत, पोस्टपोनमेंट डेफिनेटली। आप कहीं अटके हुए हो, आपको ऐसा लगता है कि मैं यहाँ से आगे नहीं बढ़ सकती या नहीं बढ़ सकता, कुछ ऐसी बातें हैं आपके लाइफ में, आ, कुछ ऐसा हुआ है पास्ट में कि आप उस परेशानी से, उस दर्द से अभी तक निकल नहीं पाए हो, आप let go नहीं कर पा रहे हो और कुछ अधूरापन आपको हमेशा लग रहा है कि मेरी लाइफ में कुछ तो अधूरापन है। अब वो कुछ भी हो सकता है, किसी के लिए उसका पार्टनर हो सकता है, किसी के लिए उनका जॉब, करियर, कुछ भी हो सकता है कि जब तक ये नहीं होता कंप्लीट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर है दी मास्टर। भगवान शिव आपसे कहना चाहते हैं कि आप ही आपके मास्टर हो। जब भी आपको गाइडेंस की ज़रूरत पड़े ना, खुद से गाइडेंस लेना, क्योंकि आप इतने ज़्यादा टैलेंटेड पर्सन हो, आपको कोई और गाइडेंस देने से अच्छा है कि आप खुद आपको गाइडेंस करो, ओके। तो यहाँ पर है न्यू विजन, कुछ नया, कुछ फ्रेश आपके लाइफ में स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। अब वो रिश्ता हो सकता है, बिजनेस हो सकता है, जॉब हो सकता है, या कहीं शिफ्ट हो सकते हो आप, ठीक है। आज तक जो भी ये अटका हुआ सा फील कर रहे थे ना, भगवान शिव आपसे कहना चाहते हैं कि अब इसमें से आपको बाहर निकलना होगा। आपको वो सद्बुद्धि, वो जो भगवान शिव आपसे कहना चाहते हैं ना कि ये सब कुछ ठीक है, आपके लाइफ में जो कुछ हुआ ठीक है, लेकिन अब ये जो कुछ भी आपके लाइफ में हुआ तो इसमें से कुछ ना कुछ आप सीखो और इसमें से एक नई शुरुआत करो, क्योंकि जो कुछ भी आपके लाइफ में हुआ था वो आपको कुछ ना कुछ सिखाने के लिए आया था। एक तो आप ऐसे पर्सन हो कि आप अपना दुख हो, दर्द हो, जो कुछ भी हो, ना किसी के शेयर, किस, ना किसी के साथ शेयर करते हो, मन ही मन घुटते रहते हो। देखो हारमोनी, भगवान शिव आपसे कहना चाहते हैं कि सारी हारमोनी आपको मिलने वाली है, नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी में होने वाली है। ओम नमः शिवाय, बहुत ही खूबसूरत रीडिंग है। हारमोनी जो चाहिए आपको वो, कंप्लेशन। ओ माय god, देखो मुझे यहाँ पर ऐसा क्यों लग रहा है कि देखो ये भी शिव शक्ति है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके आप में जो व्यूवर्स है ना वो किसी का शादी का सवाल हो सकता है, कोई प्यार में हो सकता है ग्रोथ चाहते हैं, बैलेंस चाहते हैं, तो मे बी आपके प्यार में बैलेंस नहीं हो रहा था, आप अकेले ही प्यार कर रहे थे और सामने वाला आपको रिस्पॉन्स नहीं कर रहा था, ऐसा कुछ यहाँ पर लग रहा है। इन एंड एंग भी यहाँ पर आया है। इस रिलेशन में अगर आप प्यार के बारे में सोच रहे हो तो यहाँ पर बैलेंस तो डेफिनेटली अब होने वाला है, क्योंकि आपने जो सिलेक्ट किया वो भी देखो मेंटेनिंग बैलेंस, ठीक है। इंट्रीगेशन, बहुत ही खूबसूरत कार्ड। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि रिश्तों में कमियाँ हैं, आपका प्यार आपके साथ नहीं है और यहाँ पर बैलेंस अब होने वाला है, ठीक है। भगवान शिव आपसे कहना चाहते हैं कि क्यों परेशान हो रहे हो, जो आपको चाहिए वो मिलेगा, वो हारमोनी आपके लिए डेफिनेटली। यहाँ पर देखो थंडरबोल्ट, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं, ओ माय god, देखो प्रोजेक्शन नथिंगनेस, आप बहुत नेगेटिव सोच रहे हो, बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूज हो, ठीक है। देखो बॉटम ऑफ द कार्ड भी क्या है, आइसोलेशन। आपने ना खुद को इतना ज़्यादा उस पेन में आ, मतलब कि उस दर्द को आप सीने से निकाल ही नहीं पा रहे हो, ना किसी के साथ शेयर कर पा रहे हो, ना उस अंधेरे से अपने आप को निकाल पा रहे हो। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जो हो सकता है कि आप में ब्रेकअप हुआ है और बिल्कुल बैलेंस नहीं था उस रिलेशन में। यहाँ पर है थंडरबोल्ट, देखो ये थंडरबोल्ट का कार्ड है और आप अभी बहुत पेन में मुझे लग रहे हो, बहुत दुख में दिख रहे हो और आपको ऐसा लगता है कि चारों तरफ मेरे जैसे कि अंधेरा है, नहीं समझ में आ रहा है क्या करें, कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा है, दो दो थॉट्स दिमाग में चलते जा रहे हैं, नहीं समझ में आ रहा है क्या करना है। तो भगवान शिव आपसे कहते हैं कि जो भी दर्द है शेयर करो किसी के साथ, ये जो कन्फ्यूजन है दिमाग का निकाल दो, ठीक है। आपके लाइफ में जो कंप्लीट, आप जिसके साथ भी कंप्लीट फील करते हो या जो भी आपको चाहिए आपके लाइफ में मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर होने वाला है बैलेंस, ठीक है। कभी-कभी जो भी होता है अच्छे के लिए होता है और कुछ यहाँ पर ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है कि जो कुछ हुआ आपके लाइफ में वो आपके भले के लिए हुआ है, ओके। और जहाँ पर आप अटका हुआ सा फील कर रहे हो, अब अपने आप को पुश करो, अपने आप को निकालो उस दर्द से बाहर, क्योंकि आपके लाइफ में सारी हारमोनी आने वाली है। आप अपने अंतर्मन की आवाज़ सुनो। आप क्या दूसरों की बातों में आ रहे हो आजकल? ऐसा भी लग रहा है मुझे कि आप दूसरों की बातों में आ रहे हो। भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते हैं कि अपने अंतर्मन की सुन और इस अंधेरे से बाहर निकल, ये जो कन्फ्यूजन है इससे बाहर निकल। कंटिन्यू दो दो थॉट्स, नई शुरुआत करनी है, ज़िंदगी में आगे बढ़ना है और ऐसे कन्फ्यूजन में रहोगे, दो दो थॉट्स सोचते रहोगे या अंधेरापन, सब कुछ ऐसा लगता है अपना, आपको लगता है ना, आपको ऐसा लगता है ना कि चारों तरफ अंधेरा है, मेरी ज़िंदगी में कुछ ठीक नहीं होगा। सब कुछ ठीक होने वाला है। कंप्लेशन यहाँ पर है, द मास्टर है। आप इतने टैलेंटेड पर्सन हो, आप इतने ज़्यादा मे बी बहुत मैच्योर भी हो, लेकिन हालात आपको ऐसा सब कुछ कन्फ्यूजन में डाल कर रख दिया इस हालात ने। लेकिन भगवान आपसे कहते हैं कि सब कुछ ठीक होने वाला है। आइसोलेशन आपने स्टक कर लिया अपने आप को, इस दर्द से आप let go नहीं कर पा रहे हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि भगवान शिव जी आपसे यही कहना चाहते कि अब बहुत हो गया, अब और नहीं, निकलो इससे बाहर, let go कर दो, न्यू विजन, एक नई शुरुआत करो। हारमोनी आपके लाइफ में डेफिनेटली आने वाली है। देखो यहाँ पर है कंप्लेशन और यहाँ पर है हारमोनी। भगवान शिव जी ने तो सब कुछ बता दिया आपको कि आपकी हर विश कंप्लीट होगी, तो क्यों दुख में जीना है, क्यों परेशान होना है। ओके, हील करो, खुद को हील करने की आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। देखो यहाँ पर क्या आया है, देखो भगवान शिव जी आपसे क्या कहना चाहते हैं, you are very close to achieving your goal definitely. देखो यही तो चाहिए ना आपको कि आपने जो भी गोल डिसाइड किए हैं, जो भी आपने चाहा है, जो जिस चीज़ का, जिस चीज़ के बिना आपको अधूरापन सा लग रहा है अपनी ज़िंदगी में, कंप्लीशन, भगवान शिव जी यहाँ पर बैलेंस करने वाले हैं और आप बहुत जल्द, बहुत जल्द अपने गोल की तरफ पहुँचने वाले हो। और क्या भगवान शिव जी आपसे क्या कहना चाहते हैं, क्या क्या संदेश है आपके लिए? और <clears throat> देखो भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते कि don't let pride get in your way. देखो कभी कभी ना हम अपने अहंकार में आकर बहुत कुछ गलतियां कर देते हैं ज़िंदगी में, हमें पता भी नहीं चलता कि हम अपने अहंकार में आकर खुद का ही बहुत नुकसान कर रहे हैं। तो भगवान शिव जी आपसे कहना चाहते कि अपना जो झूठा अहंकार है उसमें से बाहर निकलो, ओके। अपने प्राइड को बीच में मत आने देना। बहुत जल्द आप अपने गोल की तरफ पहुंचने वाले हो और अगर आप अपने प्राइड में आकर कुछ गलतियां करोगे तो बहुत बड़ा आपको नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि पहले ही आपने बहुत नुकसान, बहुत दर्द, बहुत पेन झेल लिया है। अंधेरे में हो आप, आपको लगता है कि चारों तरफ जैसे कि अंधेरा है, लेकिन इस अंधेरे का एक नया उजाला भगवान शिव जी आपके ज़िंदगी में करने वाले हैं। तो भगवान शिव जी कहते कि अपने झूठे अहंकार में आकर आप कुछ गलतियाँ मत करना, ओके। और भगवान शिव जी का क्या संदेश है आपके लिए? It's time to release negativity, definitely a personal issue reach resolution. आपके पर्सनल लाइफ में जो कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि आपका पार्टनर नहीं आ रहा है किसी के लिए, यहाँ पर मुझे लग रहा है आप अपने पार्टनर का इंतज़ार कर रहे हो, जो कुछ भी आपके प्रॉब्लम है, इश्यू है, उस पर कोई ना कोई रिसोल्यूशन निकलने वाला है। भगवान शिव जी कोई ना कोई रिसोल्यूशन आपके लाइफ में अब निकालने वाले हैं। और यहाँ पर it's time to release negativity, देख रहे हो ये है निगेटिविटी। और भगवान शिव जी आपसे कहते हैं कि it's time to release negativity, इस निगेटिविटी से अब बाहर निकलने का वक्त आपका आ गया है। अब आपके लाइफ में एक नया पर्व शुरू होने वाला है, देखो न्यू विजन, और उसके बाद क्या है, हार्मनी। तो ये सब कुछ आपके लाइफ में होने वाला है। और आपको इस पुरानी से, देखो जब तक आप पुराना नहीं छोड़ोगे तो कुछ नया आपके लाइफ में नहीं आएगा। तो let go कर दो उस दर्द से, उस परेशानी से, उस नेगेटिविटी से let go करना है। सब कुछ ठीक होने वाला है, बस पॉजिटिव सोचो और भगवान शिव जी को सरेंडर कर दो, आपके लाइफ में सब कुछ भला होने वाला है, ठीक है। तो यही मैसेज था भगवान शिव जी का आपके लिए। What do you need to release? भगवान शिव जी खुद आपसे कह रहे कि आपको क्या रिलीज करने की आवश्यकता है, तो ये negativity, it's time to release negativity, ठीक है। तो यही मैसेज था भगवान शिव। ओ my god, देखो भगवान शिव जी आपसे क्या कहना चाहते हैं, अपने आप वो गिर गया कार्ड और ये मैसेज आ गया आपके लिए, take time to breathe out. अब मेडिटेशन का वक्त है, अब अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुनने का वक्त है। रिलैक्स हो जाओ, एक जगह पर बैठ जाओ, मेडिटेशन कर लो, भगवान शिव जी का नाम ले लो, ओम नमः शिवाय का जाप कर लो, बहुत सुकून मिलेगा, बहुत सुकून मिलेगा। और ये जो भी परेशानी है सब खत्म होने वाली है। देखो कैसे सुकून मिलेगा, कैसे हार्मनी आएगी आपके लाइफ में, सब कुछ होगा। जो चाहते हो वो हर खुशी आपके ज़िंदगी में होगी, बस विश्वास होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके साथ रेजोनेट करती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।